भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले जा रहे तीसरे टेस्ट मुकाबले में काफी कुछ देखने को मिला है, चाहे फिर वो रोहित शर्मा को मजाकिया अंदाज में जडेजा को गाली देना हो या फिर विराट कोहली का अचानक से बीच मैदान में डांस करना हो। जब इंडिया के इतने बड़े-बड़े दिग्गज खिलाड़ी इस तरह की हरकत कर रहे हैं तो भारतीय फैंस पीछे कैसे ना रहे, और वो भी तब जब शुभमन गिल बाउंड्री पर फील्डिंग कर रहे हो। ये तो मौका है, ये तो सोने पे सुहागा है। शुभमन गिल अगर फील्डिंग बाउंड्री पर करें तो ऐसे में टीम इंडिया के फैंस कैसे चुप रह सके। आपको बता दें कि स्कूल में तो भारतीय फैंस बैठे नहीं हैं जो उन्हें पूरे समय शांत रहना होगा, लेकिन शांति तो दूर की बात है, यहां तो दूर दूर तक शुभमन गिल को फोकस ही नहीं किया जाने देने वाली घटना हुई। चलिए आपको सस्पेंस में ना रखते हुए बताते हैं कि भारतीय फैंस ने क्या किया जब बाउंड्री पर शुभमन गिल फील्डिंग कर रहे थे। ये घटना तब की है जब उस्मान ख्वाजा आउट होने ही वाले थे। उससे पहले बाउंड्री पर फील्डिंग कर रहे शुभमन गिल को देखते ही फैंस ने हल्ला काटना शुरू कर दिया और फैंस ने कहा, तुम्हारा भाभी कैसी हो, सारा जैसी हो, सारा भाभी जैसी हो। क्योंकि शुभमन गिल और सचिन तेंदुलकर की सुपुत्री सारा तेंदुलकर के बीच रिलेशनशिप में आने की या कभी-कभी अफेयर चलने की खबरें सामने आई हैं। दोनों की इनडायरेक्टली ऐसी तस्वीरें शेयर की गई हैं सोशल मीडिया पर जिसमें पता चलता है कि दोनों एक ही कैफे में या फिर एक ही रेस्टोरेंट में साथ में हो और एक ही समय पर दोनों की तस्वीरें उन दोनों के हैंडल पे आई हों। अब इतना ज़्यादा हिंट देने के बाद भारतीय फैंस को मौका तो मिल ही जाता है अपने फेवरेट खिलाड़ियों को छेड़ने का। हालांकि इतना होने के बावजूद भी शुभमन गिल ज़रा भी अपने फोकस से नहीं हिले और उस्मान ख्वाजा का कैच डाइव लगाकर पकड़ लिया। ये तो भारतीय फैंस हैं जो आपको इतना प्यार करते हैं। बहरहाल प्यार तो टीम इंडिया को भी करना होगा क्योंकि स्थिति भारतीय टीम के खराब है। आपको बता दें कि आखिरी जो 6 विकेट भारत की गिरी वो 118 रन पर गिरी और अंतिम विकेट के एस भरत की 3 रनों के रूप में गिरी। टीम इंडिया के ऊपर इस टेस्ट मुकाबले में हार का संकट मंडरा रहा है। अब ऐसे में टीम इंडिया के पुछल्ले बल्लेबाज ही भारत का सम्मान बचा सकते हैं, वरना अगली बार किसी और तरह का जोश टीम इंडिया के फैंस में दिखाई देगा जो शायद ठीक नहीं होगा। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए वन इंडिया के साथ।